एक्जाम्पल नुबर 1.2 इफ 10 देश्टो 9 इलेक्ट्रोन मुव आउट अफ बॉड़ी तो अनधर बॉड़ी एवरी सेकंड लेट सबोस कोई बॉड़ी है जो हर एक सेकंड पे 10 देश्टो 9 इलेक्ट्रोन रिमूव कर रही है तो हम बता सकते है कि वो बॉड़ी पॉजिटिवली चार्ज हो रही होगी अब क्वेशन है पूछा हुआ है How much time it required to get a total charge of 1 कुलम on the other body तो उस बॉड़ी के उपर 1 कुलम चार्ज होने के लिए कितना time लगेगा सबसे पहले तो हम ये find कर देते हैं कि 1 कुलम चार्ज मतलब उसने कितने electrons loss किये होंगे total number of loss electron by 1 कुलम चार्ज बॉड़ी quantization of charge का equation लगाए तो q equal to n e जहाँ पे q 1 कुलम है तो यहाँ से हम number of loss electron find कर सकते हैं n equal to q by e वो हो जाएगा 6.25 into 10 raise to 18 electrons अब जैसे की question में दिया हुआ है कि 10 raise to 9 electron remove करने के लिए उसको 1 second का time लग रहा है तो for 10 raise to 9 electron move out of body take 1 second तो इतने electron बहार निकल ले के लिए कितना time लगेगा तो time t equal to 6.25 into 10 raise to 18 multiply by 1 divide by 10 raise to 9 तो answer आजाएगा 6.25 into 10 raise to 9 seconds अगर मुझे इस seconds को year में convert करना है तो divide by 3600 multiply by 24 multiply by 365 करूंगा तो ये second time years में convert हो जाएगा तो final answer is t equal to 198.2 years तो body को 1 कुलंब चार्ज होने के लिए 198.2 years इतना time लगेगा तो